आपका पहला प्रश्न है, भारत में कोयले का सर्वाधिक प्रयोग कौन करता है? ए थर्मल विद्युत केंद्र, बी इस्पात उद्योग, सी ईंटों को निर्मित करने वाले भट्टे, डी विद्युत उद्योग। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए थर्मल विद्युत केंद्र। आपका अगला प्रश्न है, भारत ने प्रथम आणविक विस्फोट किस स्थान पर किया? A Chandigarh, B Maharashtra, C Pokhran, D Gujarat. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पोखरन। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी भारत में नहीं पाई जाती है? ए दोमट मिट्टी, बी पॉडजोल मिट्टी, सी लाल मिट्टी, डी काली मिट्टी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पॉडजोल मिट्टी। आपका अगला प्रश्न है, भारत में सबसे महत्वपूर्ण नौसैनिक अड्डा कौन सा है? A Bangalore, B Hyderabad, C Thiruvananthapuram, D Visakhapatnam. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी विशाखापट्टनम। आपका अगला प्रश्न है, रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? A Haryana, B Madras, C Calcutta, D Bangalore. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बंगलौर। आपका अगला प्रश्न है, भारत के दक्षिण छोर का क्या नाम है? ए निकोबार द्वीप में स्थित Indira point, B Kanyakumari point, C Calimere point, D Trivandrum में स्थित कोवलम। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए निकोबार द्वीप में स्थित इंदिरा पॉइंट। आपका अगला प्रश्न है, इलायची की पहाड़ियां भारत में कहाँ स्थित है? A Madhya Pradesh, B Tamil Nadu, C Kerala, D Andhra Pradesh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी केरल। आपका अगला प्रश्न है, भारत का क्षेत्रफल पाकिस्तान से लगभग कितना गुना बड़ा है? ए तीन गुना, बी चार गुना, सी पाँच गुना, डी सात गुना। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चार गुना। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर है जो सबसे अधिक उत्तरी अक्षांश पर स्थित है? A Allahabad, B Ahmedabad, C Patna, D Pachmarhi. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पटना। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसको सूर्य की ऊर्ध्वाधर किरणें कभी नहीं मिलेगी? A Thiruvananthapuram, B Chennai, C Mumbai, D Srinagar. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी श्रीनगर। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
आपका अगला प्रश्न है, पूर्वी तटीय मैदान का अन्य नाम क्या है? ए कोरोमंडल तटीय मैदान, बी कोकण तटीय मैदान, सी गुजरात मैदान, डी मालाबार तटीय मैदान। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए कोरोमंडल तटीय मैदान। आपका अगला प्रश्न है, पाक जलसंधि किन दो देशों के बीच है? ए पाकिस्तान और श्रीलंका, बी भारत और श्रीलंका, सी पाकिस्तान और ईरान, डी भारत और पाकिस्तान। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी भारत और श्रीलंका। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश पर्ल स्ट्रीट से जुड़े हुए है? ए उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया, बी ब्रिटेन और फ्रांस, सी भारत और श्रीलंका, डी पाकिस्तान और चीन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी भारत और श्रीलंका। आपका अगला प्रश्न है, हिंद सागर एक्सप्रेस जम्मू तवी से किस स्थान तक जाती है? A Kanyakumari, B Maharashtra, C Haryana, D Gujarat. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए कन्याकुमारी। आपका अगला प्रश्न है, भारत के कितने और समुद्र है? ए दो और, बी तीन और, सी चार और, डी पाँच और। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी तीन और। आपका अगला प्रश्न है, अरब सागर की रानी किस नगर को कहा जाता है? A Banaras, B Delhi, C Cochin, D Surat. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी कोचीन। आपका अगला प्रश्न है, भारत की कौन सी सीमाएं हिमालय पर्वत से घिरी हुई है? ए पूर्वी, बी दक्षिणी, सी पश्चिमी, डी उत्तरी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उत्तरी। आपका अगला प्रश्न है, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी से संबंधित है? A Gomti, B Narmada, C Gangotri, D Krishna. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी नर्मदा। आपका अगला प्रश्न है, थार मरुभूमि कहाँ स्थित है? A Rajasthan, B Gujarat, C Punjab, D Haryana. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए राजस्थान। आपका अगला प्रश्न है, सबसे अधिक तूफान कहाँ आते हैं? ए बिहार की खाड़ी में, बी पाडू की खाड़ी में, सी कच्छ की खाड़ी में, डी बंगाल की खाड़ी में। इस प्रश्न का सही जवाब आप कमेंट करके बताएं और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.